पहला नाम है anant singh का, जिनको आपने गिरफ्तार किया था, लेकिन जब DG Home Guard वाला प्रकरण आया था वो आपके समर्थन में बहुत खुल के बोले थे।
आपने एक नाम लिया, अनेक ऐसे नाम थे जिन पर मैंने कार्रवाई की है, लेकिन उनसे भी आज संबंध मेरे खराब नहीं है।
आपने बगहा और रोहतास का जिक्र किया, मुझे सासाराम का वो Rohtas Fort याद आ रहा है जहाँ पे पहली बार आपने नक्सलियों के कब्जे से उसे छुड़ाया, तिरंगा फहराया था।
3 सितंबर 2008 की सुबह सुबह जब वहां पहुंचे तो एक व्यक्ति राइफल लेकर खड़ा था, राइफल मेरे ऊपर तनी हुई थी, दूरी केवल 6 फीट की थी और चल गई होती तो आज कहाँ LallanTop में रहते।
IIT कानपुर बीटेक कर रहे हैं आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, और इलेक्शन लड़ा आपने।
तो मैंने चुनाव लड़ा था, उस समय जीता भी था, काफ़ी बड़ी मार्जिन से मैं जीता था। पढ़ाई से ध्यान छूट गई और 2 सब्जेक्ट्स में उस समय फेल भी हुआ था सेकंड ईयर में। घर में गर्मी की छुट्टियों में जाना था, एक तो फोन आया कि लगन का समय चल रहा है, पकड़ के शादी होती है, कानपुर में ही रही है।
बिहारी शब्द को एक गाली की तरह लिया जाता है
कि अपने जीवन काल में निश्चित मैं प्रयास करूंगा कि बिहारी शब्द पुनः सम्मान का प्रतीक हो जाए।
आप बिहार में परिवर्तन की बात कर रहे हैं और Let's Inspire Bihar जो है वो भी यही बात करता है। जो व्यक्ति खुद के डिपार्टमेंट को नहीं बदल पाया वो बिहार को क्या बदलेगा?
प्रकरण है जिसके बारे में बात कर रहे हैं।
वो प्रकरण नहीं बताया आपने। DG Home Guard शोभा अहोतकर,
देखिए प्रकरण तो न्यूज में सभी लोग सुनते रहे हैं और जानते हैं।
तीन शो कॉज नोटिस आपको मिले। क्या Vikas Vaibhav जी को हम एक्टिव पॉलिटिक्स में देखेंगे?
मैं तो हमेशा यही कहता हूँ, तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं।
और आसान कर देते हैं सवाल को, 2024 का लोकसभा चुनाव अगर आपको आ, कोई भी पार्टी टिकट देती है तो क्या आप चुनाव लड़ना पसंद करेंगे? न्यूज़ रूम में ये interview रिकॉर्ड हो रहा है, या ना तो बैठकी का कोई एपिसोड है ना ही किताब वाला का एपिसोड है। ये एक interview है और interview शख्सियत के साथ है जो एक बहुत बड़ा नाम है। नाम है विकास वैभव। वैसे मेरा नाम भी विकास है। Vikas Vaibhav जी आईआईटीएन हैं, 2003 batch के आईपीएस हैं और अभी एट प्रेजेंट एडवाइजर हैं बिहार स्टेट प्लानिंग बोर्ड में। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर सबसे पहले तो ये बताइए, एक 10 दिसंबर को बहुत बड़ी रैली हुई थी Begusarai में, तो उससे ये बड़े कयास लगाए जा रहे थे कि आप जो है पॉलिटिक्स में एंट्री कर सकते हैं।
देखिए रैली पॉलिटिकल रैली नहीं थी, एक नॉर्मल जिसको हम कहते हैं जनसंवाद, लोगों से जो संदेश को लेकर हम लोग चल रहे हैं कि बिहार का भविष्य कैसे उज्जवल हो, 2047 तक भारत कैसे विकसित राष्ट्र बने, उसमें बिहार विकसित प्रदेश किस रूप में स्थापित हो, इसी को हर गांव के हर जन तक पहुंचाने के लिए एक बड़ा संवाद कार्यक्रम रखा गया था। अभी तक 1000 से अधिक कार्यक्रम हो चुके हैं Let's Inspire Bihar इस संदेश के साथ, और 76,000 से अधिक लोग जुड़ चुके हैं एक संकल्प के साथ कि अपने जीवन काल में बिहार को पुनः उत्कर्ष पर हम स्थापित करेंगे, शिक्षा, समता, उद्यमिता के मंत्रों के साथ और अपने ही पूर्वजों की दृष्टि के साथ। तो एक बड़ा कार्यक्रम, उसका शंखनाद हम लोगों ने राष्ट्रकवि दिनकर से प्रारंभ किया है और इसको बिहार के हर जिले में करने की योजना है।
आपने बिहार की पुरानी संस्कृति वापस लौटाने की बात की, तो जगह नालंदा हो सकती थी, बख्तियारपुर हो सकती थी, Begusarai क्यों?
देखिए, बिहार की पग पग भूमि में संदेश है। किसी भी क्षेत्र से आप जाएंगे तो कहीं ना कहीं कुछ संदेश लिए हुए हैं। तो हम लोग निर्णय लिया कि राष्ट्रकवि दिनकर की भूमि, एक मानव के सामर्थ्य को पूजने वाली भूमि, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, उस प्रकार के जोर की आवश्यकता आज बिहार में है ताकि हर मानव जागृत हो। और मेरी भी जन्मभूमि है, इसलिए हम लोगों ने प्रयास किया कि वहीं से प्रारंभ करें। और दिनकर जी की पंक्तियाँ हमें उस कॉन्फिडेंस को देती हैं कैसे हम लोग बड़ा परिवर्तन एक साधारण व्यक्ति भी कर सकता है। और इसी परिवर्तन के उस संदेश के साथ जब वेदांत की दृष्टि को हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि बिहार की प्राचीन दृष्टि यही थी कि हर व्यक्ति में वही परम तत्व का अंश है जो पूर्ण है, और जो पूर्ण है उसकी क्षमता असीम होती है। तो ऐसे में हर बिहार वासी को जागृत करना कि तुम्हारे पूर्वजों में जब इस प्रकार की दृष्टि आई और जिस व्यक्ति में इस प्रकार की भावना आ जाए कि मुझ में भी पूर्णता है, आप में भी पूर्णता है, इनमें भी पूर्णता है, ऐसा व्यक्ति भेदभाव से परे सोचने लगता है। और यही कारण था कि बिहार में तब हम देखते हैं जातियां बिहार में तब भी थीं, लेकिन जिस प्रकार का जातिवाद जिसमें आज हम संघर्ष करते हैं, दस व्यक्ति भी मिलते हैं तो पहली चीज़ जानना चाहते हैं दूसरा किस जाति का है, उसके अनुसार अपना आचरण व्यवहार तय करते हैं, तब नहीं था। रहा होता तो मगध में नंदवंश कैसे आता, सबसे निम्न वर्ग के व्यक्ति शासक हो सके। उस बिहार में हमारे पूर्वजों की ऐसी दृष्टि थी जो सामर्थ्य की पूजा करती थी। तभी आचार्य चाणक्य को भी देखिए तो चंद्रगुप्त की जाति कहाँ देखते हैं, एक युवक में सामर्थ्य देखते हैं और लेकर चले जाते हैं तक्षशिला के पार, और वहां से एक नए सृजन को हम उत्पन्न होते पाते हैं जिसने अखंड भारत की स्थापना की। तो कहीं ना कहीं उस दृष्टि को यदि हम आज भी लेकर चलते हैं तो जिस बिहार में आज हम संघर्ष में उलझे हुए हैं, सहयोग यदि हम करते हैं आपस में और प्रयास करते हैं, ज्ञान की भूमि बिहार रही है, कैसे शिक्षा का प्रसार हो, कैसे जो वंचित हैं उन तक हम शिक्षा की ज्योति को पहुंचा सकें, कैसे समतामूलक समाज का निर्माण हो, और उद्यमिता की क्रांति सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि सबसे अधिक यदि कुछ समस्या आज बिहार में है तो हमारी जनसंख्या है, जो नौ करोड़ तो लगभग युवाओं की संख्या है जिनकी उम्र तीस वर्ष से कम है। और इतनी बड़ी संख्या में यदि लोगों को रोजगार और शिक्षा हम बिहार में नहीं देते तो बिहार विकसित कैसे होगा। तो लक्ष्य है कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक बिहार में हर व्यक्ति को बिहार में ही उत्कृष्ट शिक्षा, उचित रोजगार, ऐसी सुविधाएं मिल सकें जिसके लिए किसी को बाहर जाने की आवश्यकता नहीं हो। इसके लिए हर व्यक्ति को प्रयास करना होगा। सरकार यदि चाह भी ले तो कुछ लोगों को हम सरकारी नौकरी दे सकते हैं, कुछ लोगों के लिए हम वैसे सिचुएशंस क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन जब तक समाज का हर वर्ग जगता नहीं, हर वर्ग प्रयास करता नहीं, तो संभव नहीं कितनी बड़ी संख्या में लोगों को हम बिहार में रोजगार दे पाएंगे। और इसलिए स्टार्टअप्स के लिए हम लोग विशेष रूप से कैसे स्टार्टअप्स लग सकें, कैसे उद्योग लगा सकें, इस पूरे नेटवर्क में हम लोग ऐसे बिहार वासियों को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं जिन्होंने एक सक्सेसफुल एंटरप्राइज लगाया है, एक अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, भले बिहार के बाहर हों, लेकिन हमारे यूथ को अपने जिले में मोटिवेट कर सकें, मार्गदर्शित कर सकें। ऐसे स्टार्टअप समिट्स करके प्रयास यह है कि प्रारंभ में कम से कम पांच सक्सेसफुल स्टार्टअप्स हर डिस्ट्रिक्ट में लगे, जो दूसरों को जब प्रेरित करने लगेंगे तो पाँच से पचास होने में संख्या समय नहीं लगेगा। और इस विश्वास को मैं इसलिए कह रहा हूँ कि परिवर्तन को मैंने होते देखा है एज अ पुलिस ऑफिसर जहाँ भी रहा, और मैंने प्रयास किया संवाद के माध्यम से लोगों से जुड़ूं, इतिहास के संदेश को बताऊं, पूर्वजों की दृष्टि को बताऊं, तो बड़ा परिवर्तन जिसकी लोगों ने कल्पना नहीं की थी, बघा में हुई, रोहतास में हुई। और उसी चीज़ को जब मैं लेकर चलता हूँ तो आपने कहा कि यहाँ से क्यों, यहाँ से क्यों नहीं, तो बिहार के हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ एक अलग भाव है, एक प्राचीन भाव है जो दूसरे से भिन्न है। वैशाली का भाव भिन्न है, मगध का भाव भिन्न है, कहीं ज्ञान की बात है, कहीं शौर्य की बात है, लेकिन हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ ऐसा भाव अवश्य है जिसको यदि हम ग्रहण करते हैं, धारण करते हैं, तो अपने राष्ट्र को उत्कर्ष तक हम ले जा सकते हैं।
तो Let's Inspire Bihar की आपने पूरी कहानी तो बता दी कि उसका मोटो क्या है, लेकिन ये Let's Inspire Bihar कहाँ आया? जब आप IIT में थे तब आया, या जब आप सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे थे तब आया, या कोविड का वो जो पीरियड था, या सर्विस के दौरान, ये कब आया?
संदेश तो 22 मार्च बिहार दिवस था 2021, उस दिन हम लोगों ने आह्वान किया कि ऐसे सभी लोग जिनके हृदय में बिहार बसता है और जो बिहार को अग्रणी देखना चाहते हैं, निश्चित रूप से जुड़ें और मिलकर हम प्रयास करें। लेकिन इसकी कहानी बहुत पुरानी है। व्यक्तिगत रूप से मैं क्लास नाइन्थ में था, उस समय पिताजी की पोस्टिंग भोपाल हुई थी और बच्चों ने उस समय बिहारी बोलकर बहुत चिढ़ाया था। और तब मन बड़ा व्यथित होता जब मैं देखता कि बिहार उस समय चाणक्य सीरियल चल रहा था, देखता भाई बिहार से ही शासन होता था। बगल में सांची घूमने गए तो लोगों ने बताया कि विदिशा में ही सम्राट अशोक कभी भेजे गए थे। और तब लगता कि यहाँ पर जब शासन होता होगा तब जो बिहार से लोग आते होंगे कैसा सम्मान जगता होगा, अफगानिस्तान में भी कैसा सम्मान जगता होगा। लेकिन आज उसी बिहार के लोगों के प्रति ऐसी भावना क्यों हुई? तो मैंने देखा कारण कोई और नहीं, हम बिहार के ही लोग हैं जिन्होंने आपस में इस प्रकार के संघर्ष को उत्पन्न किया जिससे हमारी स्थिति ऐसी हो गई। और तब लगने लगा कि इन उलझनों से हमें ऊपर उठना होगा। उस समय क्या कर सकते थे, एक बिहारी की बौद्धिक क्षमता क्या है इसको बताने के लिए अच्छे से पढ़े। नाइन्थ में मुझे याद है जब मैंने टॉप किया था उससे पहले बहुत लोग नोट्स मांगने आते, बात करने आते, पहले चिढ़ाते थे, लेकिन बाद में उन्होंने समझा कि बिहारी की बौद्धिक क्षमता क्या हो सकती है। उससे एक भाव जगा कि अपने जीवन में मुझे भी और प्रयास करना चाहिए, क्योंकि यदि अपने जीवन काल में बिहारी शब्द को पुनः सम्मान के प्रतीक के रूप में स्थापित करने में मेरी कोई भूमिका हो सके, मुझे पूरा प्रयास करना चाहिए। तभी से मैंने प्रारंभ किया। बाद में IIT की मैंने तैयारी की, अच्छी परीक्षा दी, लेकिन देकर आए तो पता चला पेपर लीक हो गया और पेपर लीक का केंद्र भी बिहार था। उसने एक ऐसा झटका दिया, मन को और संकल्पित किया। IIT पहुंचे, फर्स्ट ईयर में पिताजी उस समय नोएडा में ही थे, पोस्टिंग बरौनी हुई। बरौनी जब पहुंचे तो घर में गर्मी की छुट्टियों में जाना था, एक तो फोन आया कि लगन का समय चल रहा है, पकड़ के शादी होती है, कानपुर में ही रही है। और तब वो जो कानपुर में दो महीने में रहा तो बड़ा विचलित था कि घर जाना चाहता हूँ, घर से मना किया जा रहा है, क्यों नहीं जाऊँ। और तब करने को कुछ था नहीं तो IIT कानपुर लाइब्रेरी पहुंचे और लाइब्रेरी में किताबों को जब देखने लगा उसी में मेरा ध्यान चला गया बृहदारण्यक उपनिषद पर। और जब उसको मैंने पढ़ना शुरू किया तो मैंने देखा वही बिहार की भूमि कभी ऐसा सोचती थी, उसी बिहार की भूमि में ऐसा, ऐसा संघर्ष है, जातियों के नाम पर नरसंहार हो रहे हैं, विधि व्यवस्था की स्थिति खराब है, मैं क्या कर सकता हूँ। और तब मैंने लगा एक व्यक्ति की कितनी संभावना हो सकती है, कितनी उसकी क्षमता हो सकती है, इसका तो हम अपने पूर्वजों की दृष्टि में देखते हैं कि एक व्यक्ति जब चाहता है, एक चाणक्य चाहते हैं, तो अखंड भारत का साम्राज्य बन जाता है। यदि चाणक्य की दृष्टि केवल यही रहती कि मैं एक शिक्षक हूँ, विद्यार्थियों को पढ़ाना मेरा काम है, तो कहाँ परिवर्तन होता है। लेकिन जब व्यक्ति शुद्ध मन से जागता है, निस्वार्थ भाव से जागता है, ईमानदारी से जागता है, तो लोगों को जोड़ता है और चीज़ें बदलती हैं। तो बिहार में मुझे लगा ऐसा प्रयास होना चाहिए। और मेरी नौकरी जर्मनी में भी लगी, एक बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी में भी लगी, लेकिन मन कुछ और कह रहा था। मन कह रहा था कि इस समय यदि तुम चले गए, अपने लिए तो जी लोगे, लेकिन लौट के आओगे बिहार को उसी स्थिति में देखोगे तो मन क्या कहेगा, तुमने क्या किया, तुम तो पलायन कर गए। और तब लगा नहीं, इस सिस्टम को जब तक हम घुसते नहीं, उसमें प्रयास नहीं करते, तो मैं कैसे बदल पाऊंगा। और इसीलिए मैंने सिविल सर्विसेज की तैयारी की, ईश्वर की कृपा रही, बिहार पहुंचे इस संकल्प के साथ कि बिहार में परिवर्तन में मेरा योगदान हो।
आप बिहार में परिवर्तन की बात कर रहे हैं और Let's Inspire Bihar जो है वो भी यही बात करता है, लेकिन जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति खुद के डिपार्टमेंट को नहीं बदल पाया वो बिहार को क्या बदलेगा। आपने बहुत प्रताड़ना झेली अपने डिपार्टमेंट में और ब्लडी बिहारी बहुत सारे ऐसे शब्दों का आपके लिए इस्तेमाल।
प्रकरण है जिसके बारे में बात कर रहे हैं, डिपार्टमेंट को जहां तक बदलने की बात है तो जहां भी मेरी पोस्टिंग हुई है, चाहे बघा रहा हूँ, रोहतास रहा, दरभंगा रहा, पटना रहा, पूरी ईमानदारी के साथ काम करने का मैंने प्रयास किया। और मैंने प्रयास किया कि थाने में जो भी व्यक्ति जाता है उसकी हर समस्या सुनी जाए, उसका उचित निवारण हो, एफ आई आर दर्ज हो। और आप देखेंगे जहाँ भी पता कर सकते हैं, जहाँ भी रहा हूँ तो जो भी लोग हैं इसीलिए संतुष्ट हैं क्योंकि हर व्यक्ति की सुनी गई, हर जो सही होना चाहिए उस प्रकार की निष्पक्षता के साथ हर अपराध पर कार्रवाई की गई। और इसीलिए जितने भी लोग हैं आज आज भी जुड़े हैं और जानते हैं इस एक आदर्श को स्थापित करने का प्रयास हुआ और एक zero tolerance for corruption, zero tolerance for non registration F I R, इस प्रकार के प्रयास मैंने किए हैं। तो जहां भी रहा हूं पूरी कर्तव्य निष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ करता रहा हूं और आगे भी करता रहूँ।
वो प्रकरण नहीं बताया आपने, DG Home Guard शोभा अहोतकर,
देखिए, प्रकरण तो न्यूज़ में सभी लोग सुनते रहे हैं और जानते हैं,
तीन शो कॉज नोटिस आपको मिले।
तो आप भी जानते हैं उस समय क्या हुआ था। उस समय मैं बड़ा विचलित था। एक समय ऐसा चल रहा था कि जिन चीज़ों पर प्रश्न होना चाहिए उस पर यदि कोई प्रश्न करता तब भी उत्तर देने में आपको अच्छा लगता है, लेकिन यदि किसी की भावना कुछ और हो, कुछ हो, कुछ ऐसा ही कुछ लगा, और उस समय आप जानते हैं क्या हुआ था, एक ट्वीट हुआ था, फिर मैंने डिलीट कर दिया था। मुझे लगा कि नहीं, ट्वीट मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर वायरल हो गया, लोग उसके बारे में चर्चा करने लगे, चीज़ें बंदे शोकॉज हुए, अनेक प्रश्न पूछे गए, सब प्रश्नों का मैंने भी उत्तर दिया, सरकार संतुष्ट हुई और उसके बाद मेरी पोस्टिंग कहीं और हुई। आज मैं adviser Bihar state planning board हूँ, अपने दायित्वों का निर्वहन कर रहा हूँ।
ऐसा कहा जा रहा है कि राजनीति में जाने से आप सिर्फ एक कदम दूर हैं, आप बेगूसराय में गिरिराज सिंह की जगह या उनके खिलाफ चुनाव लड़ सकते हैं, क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, राजनीति की कोई बात मैंने अभी तक की ही नहीं। सदैव यही दो बातें मैं कहता हूँ कि राजनीति में अच्छे लोगों को आना चाहिए, ईमानदार लोगों को आना चाहिए, निस्वार्थ लोगों को आना चाहिए, निश्चित बड़ा परिवर्तन होता है। लेकिन बिहार को जब मैं देखता हूँ तो मैं पाता हूँ ऐसे लोग आते भी हैं तो बहुत बड़ा परिवर्तन तब तक नहीं होगा जब तक समाज जागता नहीं। तो इसीलिए एक बड़ा प्रयास जिसको मैं, मैं लगा हूँ कि समाज में परिवर्तन कैसे हो। संख्या बहुत बड़ी है हमारे युवाओं की, उनको मार्गदर्शन की आवश्यकता है, तो मार्गदर्शन अकेला मैं चाहूँगा तो नहीं हो सकता। इसलिए एक ऐसे कैंपेन जिसमें अच्छे लोग जुड़ें, समाज को नुकसान दुर्जनों के दुष्कृत्यों से उतना नहीं होता जितना सज्जनों की निष्क्रियता से होती है। तो सज्जन लोग जुड़ें, प्रयास करें बिहार के लिए। इस सामाजिक प्रयास में लगा हूँ, शैक्षणिक प्रयास में लगा हूँ, सांस्कृतिक प्रयास में लगा हूँ, जो राजनीति से बड़ा प्रयास है। राजनीति में एक परिवर्तन होता है कुछ समय के लिए, क्षणिक होता है, लेकिन एक बड़ा प्रयास जब तक नहीं होगा तब तक बिहार के जिस परिवर्तन की कल्पना हम लोग कर रहे हैं कि 2047 तक बिहार विकसित प्रदेश बन जाए, संभव नहीं।
ऐसे पिछले विधानसभा चुनाव में पुष्पम प्रिया बहुत चर्चित हुई थी, वो भी आ, कुछ इस तरीके के दावे कर रही थी बिहार को बदलने के। उसके बाद प्रशांत किशोर अभी भी जनसुराज यात्रा अपनी चला ही रहे हैं, वो भी इस तरीके के दावे करते हैं। तो Let's Inspire Bihar क्या अलग कर रहा है?
देखिए, मैं तो अपने अनुभव से बात कर रहा हूँ। मैंने रोहतास को बदलते देखा है, बघा को बदलते देखा है, जिसको लोग असंभव मानते थे। लेकिन मैंने अनुभव किया कि यदि हम विरासत से जुड़ते हैं, लोगों के साथ सीधा संवाद करते हैं और प्रयास करते हैं कि अपने पूर्वजों की दृष्टि के साथ हम बदलें, तो बिहार बदल सकता है। मैंने उसको साबित होते देखा, इसलिए मैं इस अभियान को लेकर चल रहा हूँ। और बिहार के हर जिले में वैसी विरासत है, वैसा संदेश है जिससे युवा जुड़ते हैं और अपने पूर्वजों की दृष्टि को यदि हम समझें तो क्या था। बिहार में जातियां तब भी थीं, लेकिन इस प्रकार का जातिवाद नहीं था। दृष्टि क्या थी, उद्यमिता को देखिए। आज हम IIT से व्यक्ति डबल डिग्री लेता है, उसके बाद भी प्रयास करता है कि रेलवे में गैंगमैन की भी नौकरी मिल जाए। ऐसी सोच हमारी थी क्या? ऐसी सोच रही होती तो कैसे वियतनाम 1500 वर्षों तक चंपा के नाम से जाना गया, उस चंपा जिसके अवशेष आज भागलपुर में है। मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र को विश्व का सर्वप्रमुख नगर कहा। कौटिल्य के अर्थशास्त्र को पढ़ते हैं तो हम पाते कितने अलग अलग व्यवसाय थे जिन पर कर लगता था पाटलिपुत्र में। तो अलग लोग थे, श्रेणियों में लोग कार्य करते थे, अलग सोच थी। लेकिन आज सोच संकुचित हो गई है और जो जिनको मार्गदर्शन करना चाहिए वैसे कुछ अनेक स्वार्थी तत्व हैं जो चाहते हैं लोग संघर्ष करें, उनकी सोच यहीं तक रहे, आगे नहीं जाए। तो उस बैरियर को मैं ब्रेक करने का प्रयास करना, उसी प्रयास में मैं यही कहूंगा, Let's Inspire Bihar कोई मेरा अभियान नहीं है, मेरा संदेश नहीं है। मैं तो बिहार के ही दृष्टि को लेकर चल रहा हूँ, बिहार के पूर्वजों की सोच को लेकर चल रहा हूँ, उसको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। यही उसमें भिन्नता है कि जो बाकी लोग जिनका आप नाम ले रहे हैं उनके व्यक्ति कोई व्यक्तिगत सोच हो सकती है, व्यक्तिगत विचार हो सकता है, मेरा व्यक्तिगत विचार नहीं। मैं तो अपने पूर्वजों के विचार को लेकर चल रहा हूँ। मैं जानता हूँ, सफल होते मैंने देखा है रोहतास में, सफल होते देखा है मैंने बघा में, और मैं निश्चित मानता हूँ बिहार में यदि हर व्यक्ति जाति, संप्रदाय, लिंग भेद से ऊपर उठकर बिहार के लिए प्रयास करने लगेगा, निश्चित है कि बिहार का उत्कर्ष होगा और भारत को अग्रणी बनाने में बिहार की सबसे महती भूमिका होगी।
तो क्या हम कुछ ऐसा देख सकते हैं कि ये तीनों एक ही प्लेटफॉर्म पर नजर आए आने वाले समय में?
नहीं, मैं किसी व्यक्ति विशेष की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ मेरा अभियान है ही नहीं, ये तो बिहार के जन जन का अभियान है जिसको मैं एक शब्द दे रहा हूँ, निमित्त बन रहा हूँ। और इसलिए किसी व्यक्ति से मेरा कोई ना विरोध है, ना कोई भेदभाव है, मैं तो, और न मेरी कोई राजनीतिक कोई ऐसी परिकल्पना है कि इस प्रकार से कुछ किसी मंच पे आना है। मैं तो बिहार के हर युवा को जागृत करने का प्रयास करूँ। जब तक हम जगते नहीं, बिहार बदलते हम नहीं देखते।
आपने बघा और रोहतास का जिक्र किया, मुझे सासाराम का वो रोहतास फोर्ट याद आ रहा है जहाँ पे पहली बार आपने नक्सलियों के कब्जे से उसे छुड़ाया, तिरंगा फहराया था। आज़ादी के बाद वहाँ तिरंगा फहराया गया पहली बार, क्या मामला था?
देखिए, रोहतास तो उससे पहले बघा की बात करता हूँ। तो बघा जब मेरी पोस्टिंग हुई थी वर्ष 2006 में, तो स्थिति बड़ी विकट थी। पत्रकार मिनी चंबल कहते थे, अंग्रेजों ने लिखा था यूनिवर्सिटी ऑफ क्राइम। और लंबे समय से किडनैपिंग चल रही थी, डकैत थे, बहुत सारे गैंग्स थे। पटना में थे, किडनैपिंग होती थी तो रैंसम कॉल फोन पे आता था, और एक बार किडनैपिंग हो गई तो बड़े विचलित होते थे। टू थाउजेंड सिक्स की बात मैं कर रहा हूँ, जब तक व्यक्ति बरामद ना हो जाए। उसी मनोदशा में एक वर्ष के बाद जब बघा गया, चार किसानों की हत्या हुई थी, पब्लिक ने प्रोटेस्ट किया था, दो लोग पुलिस फायरिंग में मारे गए थे। और तब एक सप्ताह के बाद जब शांति आई, अचानक दो लोग किडनैप हुए। जब किडनैप हुए तो मैंने पुलिस हेडक्वार्टर फोन किया, बताया, मुझे लगा लोग बड़े विचलित होंगे, लेकिन वैसा भाव नहीं था। लोगों का था कि भाई होता रहा है, बघा में कोई व्हाइट पैंथर भी चला है, ब्लैक पैंथर भी चला है, वहाँ कुछ ज़्यादा परिवर्तन होने वाला नहीं। लेकिन मेरे मन में तो भाव था कि बचपन से बिहार को बदलना है और आज मैं बघा में हूँ। यदि आज मैं प्रयास नहीं करता, ये मैं भी मान लेता हूँ कि भाई चीज़ें नहीं बदलेंगी तो बिहार कौन बदलेगा। और तब मुझे लगा इसको समझता हूँ, कुछ अलग करने का प्रयास करता हूँ। गन्ना लगता था, डकैत लगाते थे, उसको हमने कटवाया, पुलिस कैंप्स लगा करके करीब 25 लाख रुपए दो हज़ार छः सात में जमा हुए सरकार की ट्रेजरी में, जो डकैतों के पास जाते थे। अनेक ऐसे प्रयास हुए, मुठभेड़े भी हुई, लेकिन वास्तविक परिवर्तन तब आया जब लोगों की सोच को हमने बदला। लोग कहते थे कि महर्षि वाल्मीकि की भूमि है, तब से अपराध यहाँ चलता है, आप याद कीजिए महर्षि वाल्मीकि क्या थे। और तब लगा कि भाई इस सोच को जब तक नहीं बदलेंगे तब तक चीज़ें नहीं बदलेंगे। और तब एक एक परिवार से हम लोगों ने वार्ता की, संवाद स्थापित किया और कहा यदि रत्नाकर रत्नाकर ही रहे होते तो क्या विश्व किसी वाल्मीकि को जानता। तो आप सोचिए परिवर्तन की भूमि है। अब देखिए महात्मा गांधी भी कहाँ बने, महात्मा इसी चंपारण की भूमि से बने, और इसी चंपारण भूमि को जब पढ़ेंगे तो परिवर्तन की भूमि है। याद करो जब राजकुमार सिद्धार्थ भी चले थे तो यहीं पर उन्होंने अपने राजसी वस्त्रों का त्याग किया। आज रामपुरवा में अशोक स्तंभ विद्यमान है जो बताते हैं वही स्थल है। परिवर्तन की भूमि है। और जब भी बिहार में बड़ा परिवर्तन हुआ, राष्ट्र में बड़ा परिवर्तन हुआ, तो देखोगे आपकी भूमि की उसमें भूमिका रही। और इस भूमिका को यदि समझते हो तो एक बड़े परिवर्तन का संकल्प लो कि बिहार को यदि अग्रणी बनाना है तो यहाँ से अपराध का नाश होना होगा। तब भी परिवर्तन हुआ, आज भी परिवर्तन हुआ। शुद्ध बातें थी, मन की बातें थी, लेकिन इसमें इतनी शक्ति थी, लोग जुड़े, डकैतों में ही प्रभाव हुआ और एक के बाद एक छब्बीस बड़े गिरोहों के समर्पण हुए और जो संख्या सौ सत्तर प्रतिवर्ष थी शून्य पर आ गई। तो एक मेरे मन में एक भाव जगा कि इस प्रकार का परिवर्तन हो सकता है। रोहतास में उसके बाद जब गया तो बघा देख चुका था बदलते हुए, जिसको लोग असंभव मानते थे, लेकिन रोहतास में उससे भी विकट स्थिति थी। लैंडमाइन ब्लास्ट खूब होते थे। 2002 में डीएफओ शहीद हुए संजय सिंह जी, बहुत ईमानदार पदाधिकारी थे। 2006 में डीएसपी शहीद हुए। अनेक पुलिसकर्मी प्रतिवर्ष शहीद होते थे। और समस्या क्या थी, पहाड़ी पर उग्रवादी थे, दो किले थे, रोहतास का किला, शेरगढ़ का किला, प्राचीन किले थे। प्रारंभ में जब मैंने प्रयास किया तो पहले एरिया डोमिनेशन का प्रयास जब किया, दो तीन बार रात में जाते, रोड्स बड़े खराब थे, सुबह तक आ जाते। क्षेत्र को जब समझने के लिए एक स्कूल बचा था, सोली। तीन सितंबर 2008 की सुबह सुबह जब वहां पहुंचे तो एक व्यक्ति राइफल लेकर खड़ा था, राइफल मेरे ऊपर तनी हुई थी, दूरी केवल छह फीट की थी और चल गई होती तो आज कहाँ LallanTop में रहते, आज कहीं और रहते। लेकिन ईश्वर जब किसी को निमित्त बनाता है, पता नहीं कहीं से एक अदृश्य शक्ति आती है आपके साथ आ जाती है। उस समय शायद रोहतास का निमित्त मैं ही था, उस परिवर्तन का निमित्त मैं ही था, इसीलिए वह व्यक्ति जो राइफल लेकर भी खड़ा था उसने राइफल चलाई नहीं, अंदर की तरफ भागा अपने साथियों को अलर्ट करने के लिए, और तब अचानक ऊपर से गोलियां चलने लगी। और तब उस परिस्थिति में करीब दस मिनट तक केओस था, कंफ्यूजन था, हजारों गोलियां चली, नुकसान किसी का नहीं हुआ। पहली बार पुलिस उग्रवादियों के माध्यम में घुसी, तीन पुलिस राइफल मिले, सैकड़ों गोलियां मिली, बहुत सामग्री मिली। हम लोग जब वहां से निकले, मन में एक संतोष था कि पहली बार पुलिस वहां गई है और इस प्रकार के सफलता के साथ लौटी है। यात्रा चलती रही, आगे और भी मुठभेड़ हुए, एक लैंडमाइन ब्लास्ट हुआ, उसमें हमारे एक जवान शहीद हुए, दो इंजर्ड हुए। संकल्प और स्थापित हुआ, परिवर्तन करना है। एक बड़ा ऑपरेशन, बिहार का सबसे बड़ा ऑपरेशन था ऑपरेशन विध्वंस। एक हजार की संख्या में पुलिस फोर्स चढ़ी थी, मैं नेतृत्व कर रहा था, हर गांव में हम लोग जाते रुकते, लेकिन इसमें एक संदेश मिला, जितने भी लोग गांव में हम लोग बात करते आदिवासी थे, उनसे बात होती सब बड़े गर्व के साथ कहते कि हमारे पूर्वज बड़े यशस्वी थे। उनके द्वारा रोहतास किले को तब स्थापित किया गया था जब संसाधन नहीं थे। जब मुगल आए, उनके लेखक फरिश्ता ने भी कहा कि दुर्ग अभेद्य है, इसको बल से नहीं केवल छल से जीता जा सकता है। तो इसी दृष्टि को ग्रहण कर तो मैंने कहा कि जब तुम्हारे पूर्वज इतने यशस्वी थे, तुम में क्या कमी है? तो ऐसा सृजन कर सकते थे। एन अकबरी पढ़ते हो तो पाते हो दो सौ से अधिक झरने हैं, बड़ा रमणीक है, तो क्यों ना इसको हम लोग फिर से किले के गौरव को पुनर्स्थापित करें, सृजन का प्रयास करें। और तब संघर्ष छोड़ के जब सृजन के प्रयास में लगते हैं, इस प्रेरणा के साथ आदिवासी युवकों को बुलाकर हम लोगों ने टूरिस्ट गाइड बनने की ट्रेनिंग देनी शुरू की। लोगों से कहा आप आके जुड़िए, मुख्यधारा से लोगों को जोड़ने के लिए मेडिकल कैंप्स लगाइए, सामग्री दीजिए, लोगों को पढ़ाइए। और इस प्रकार की बातें उस समय बड़ी छोटी लगती थी। जब हमने होर्डिंग्स लगाए कि रोहतास पुलिस आपका रोहतास किले पर स्वागत करती है, लोग हंसते थे कि कौन मरने जाएगा, लेकिन हम तो जानते थे हंस रहे हो, लेकिन बाद में देखो निश्चित चीजें बदलेंगे। ऐसा ही हुआ। हमने कभी उग्रवादियों का शब्दों से विरोध नहीं किया, लेकिन जब लोग जुड़े तो जिस किले पर कभी तिरंगा नहीं लहरा था स्वतंत्रता के पश्चात, काले झंडे लहराए जाते थे, 26 जनवरी 2009 को पहली बार शान के साथ तिरंगा लहराया भी, आज प्रतिदिन 24 घंटे लहराता है। उस किले पर, उस क्षेत्र में चुनाव नहीं हुए थे, लेकिन 2009 में हमने चुनाव कराने का प्रयास किया। पहली बार बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की कंपनी पर अटैक हुआ, चुनाव नहीं हो सका 16 अप्रैल 2009। लेकिन उसी जगह पर तीन बूथों पर, तीन बिल्डिंग्स पर छह बूथ थे, उन पर 16 कंपनी लगी। लेकिन 9 मई 2009 को हमने सक्सेसफुली चुनाव कराया। 50% से अधिक लोगों ने उस क्षेत्र में वोट दिया जहां लोग कहते थे कि नक्सलियों के डर के कारण मतदान का लोग बहिष्कार करते हैं। परिवर्तन प्रारंभ हो चुका था। लोगों ने बाद में उग्रवादियों का ही विरोध किया। ऐसी स्थिति बन गई कि उग्रवादियों को भी शस्त्रों के साथ समर्पण करना पड़ गया। उस रोहतास में जहां पहले कभी गोलियों से स्वागत होता था, वर्ष 2021 के दिसंबर में जब मैं गया था, उसी सोन महोत्सव की जयंती बन रही थी, मेरा स्वागत 70 किलोमीटर तो लोग पुष्प गुच्छों के साथ, मालाओं के साथ कर रहे थे। और जब किले पर पहुंचे तो आदिवासी लड़कियां नृत्य कर रही थी, लड़के ढोल बजा रहे थे। तो जहां गोलियों से स्वागत होता था वहां ऐसा परिवर्तन यही बताता था परिवर्तन संभव है। जिसको असंभव मानते वो भी संभव, यदि मन की भावना शुद्ध हो, सामने वाला व्यक्ति ईमानदार हो और ईमानदार प्रयास के साथ समाज को जोड़ने का संकल्प लेता हो। इसी भाव के साथ बिहार को जब मैं देखता हूँ तो पाता हूँ बिहार में बहुत समस्याएं हैं। बेरोजगारी की स्थिति ऐसी है कि छोटे से रोजगार के लोग बाहर जाना चाहते हैं। शिक्षा की बात कीजिए तो शिक्षा तो छोड़ दीजिए, कोचिंग तक के लिए लोग कोटा जाते हैं जहाँ विद्यार्थी भी अधिकांश बिहार के हैं, शिक्षक भी अधिकांश बिहार के हैं। तो ऐसी स्थिति क्यों हो गई? तो इसको जब मैं देखता हूँ तो मैं पाता हूँ बड़े परिवर्तन की आवश्यकता है हमारे मनों में, क्योंकि हमारे मन उलझे हुए हैं, हम संकुचित हो चुके हैं। उस बिहार की बृहद दृष्टि लेकर यदि हम चलते हैं जो तब ऐसा था, तो आज भी निश्चित परिवर्तन होगा, लेकिन इसके लिए हमको तैयारी करनी होगी। केवल सरकार तक हम छोड़ देंगे तो चीज़ें नहीं बदलेंगी, इसलिए समाज को भी जगाना होगा, जागना होगा, और तब हम मिलकर जो प्रयास करेंगे निश्चित चीज़ें बदलेंगी।
दो नाम हैं। पहला नाम है anant singh का, जिनको आपने गिरफ्तार किया था, लेकिन जब DG Home Guard वाला प्रकरण आया था वो आपके समर्थन में बहुत खुल के बोले थे। तो आपकी क्या राय है अभी anant singh के बारे में?
देखिए, ना तो मैं किसी का समर्थक हूँ, ना मैं किसी का विरोधी हूँ।
जो सही है वही करने का प्रयास करता हूँ, जो गलत है उसका विरोध करता हूँ और उसमें जो कार्रवाई मेरी वैधानिक है उसको करने का प्रयास करता हूँ। तो आपने एक नाम लिया, अनेक ऐसे नाम थे जिन पर मैंने कार्रवाई की है, लेकिन उनसे भी आज संबंध मेरे खराब नहीं है, क्योंकि मैंने जब भी किया अपना कर्तव्य किया है, किसी व्यक्ति के विशेष के विरुद्ध मैंने कभी कार्रवाई नहीं की। तो इसीलिए इस पर मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा। मैं यही कहना चाहूँगा, जब सत्य के साथ चलते हो, धर्म एव हतो हंति धर्मो रक्षति रक्षित। यदि आप धर्म के साथ हो, धर्म आपकी रक्षा करता है, और मन में यदि कोई स्वार्थ नहीं हो तो कोई दूसरा व्यक्ति आपसे विद्वेष नहीं करता, और यदि कोई करता है तो उसकी दुर्भावना हो सकती है, लेकिन आपके मन में शुद्धता बनी रहे, इस संकल्प के साथ आपको आगे बढ़ता रहना चाहिए।
एक तस्वीर हमने आपकी देखी, आप सम्मानित कर रहे हैं बिहार के एक यूट्यूबर हैं Manish Kashyap को। जिस वक्त सम्मानित किया उन पर उसके बाद फर्जी खबर फैलाने का आरोप लगा और जिस समय आपने सम्मानित किया था उससे पहले भी बिहार में कश्मीरी जो दुकानदार हैं उनके साथ मारपीट के लिए उन्हें गिरफ्तार किया गया था। क्या नज़रिया है आपका?
देखिए, जिस समय की आप बात करें उस समय जिस व्यक्ति का भी आप नाम ले रहे हैं, मैं जानता नहीं था कौन है, सीधी और स्पष्टता के साथ कह रहा हूँ। तो जो जिन लोगों ने कार्यक्रम को आयोजित किया तो बाद में पूछा भी, क्योंकि मुझे नहीं मालूम था इतने पॉपुलर कौन है। अचानक मैंने देखा बुलाया गया, उसमें अनेक लोगों को सम्मानित किया गया था, बिहार दिवस का अवसर था, उसमें मेरी कोई भूमिका नहीं थी। ऐसा कोई व्यक्ति जो राष्ट्र विरोधी हो, निश्चित है मैं तो कभी समर्थन कर ही नहीं सकता। मैं तो एनआईए में रहा हूँ, राष्ट्र विरोधी तत्वों के विरुद्ध कार्रवाई करता रहा हूँ, तो इस प्रकार की भावना हो ही नहीं सकती। और जहाँ तक उस समय की बात है, उसके बारे में पूछा गया तो मैंने सारे उत्तर जो है बताए हैं। मैं जिसको जानता नहीं, आयोजन कोई करता है, बुलाता है, कहता है कि भाई आप कर्टसी में किसी को आप सम्मानित कर रहे हैं या किसी को उस प्रकार से करें, तो ये तो नॉर्मल कर्टसी, कोई सरकारी कार्यक्रम वो था नहीं, तो इसलिए इस पर कोई ऐसी चर्चा उस रूप में उस रूप में मैं नहीं देखता। और जो चीज़ें आप भी जानते हैं,
आप डेपुटेशन पर एनआईए में गए और हिजबुल मुजाहिदीन का मॉड्यूल क्रैक किया आपने, इंडियन मुजाहिदीन सॉरी, कुछ बताइए उसके बारे में।
इंडियन मुजाहिदीन। देखिए, एनआईए में जब गया था तो 2011 में एनआईए मैंने ज्वाइन किया था। उससे पहले 26/11 जब हुआ तो मुझे मन में एक प्रेरणा जगी थी कि अच्छे आईपीएस ऑफिसर्स को एनआईए में जाना चाहिए, नई एजेंसी बनी है। और मेरा सौभाग्य था कि जब मैं गया तो सबसे बड़े केसेस उस समय मैंने हैंडल किए। बोधगया ब्लास्ट मिला, पटना ब्लास्ट की टीम में था, हैदराबाद ब्लास्ट की टीम में था, और जो सबसे बड़ा केस था इंडियन मुजाहिदीन, जिसमें कैसे उसकी स्थापना हुई, कैसे टेररिस्ट जुड़े, कैसे उनकी फाइनेंसिंग होती है, इस पर एक समेकित कार्रवाई कैसे एनआईए कर सकती है। उस, उस टीम को मैंने जब हेड किया, मैंने बहुत चीज़ें सीखी उसमें, क्योंकि इंटरनेशनल जो जड़ें होती हैं उसको हम कैसे लीगली उस पर एक्ट कर सकते हैं। बहुत से जो बड़े नाम आपने दिए पकड़े गए, उनसे हम लोगों ने इंट्रोगेशन किया, उनसे बातचीत की और समझा कि कैसे यंग माइंड्स रेडिकलाइज होती हैं, उसमें पुलिस की क्या भूमिका हो सकती है, समाज की क्या भूमिका हो सकती है और किस प्रकार के लोग इस तरह से रेडिकलाइज होते हैं। बहुत सारे लेसन्स मैंने लिए हैं। उसके बाद भी जब जहाँ डिस्ट्रिक्ट में मेरी पोस्टिंग हुई तो मैंने प्रयास किया कि ऐसे जो तत्व हैं किस प्रकार से आते हैं, उसमें जो परिस्थिति है उसमें कैसे समाज में हम कर सकते हैं और आगे भी इस प्रकार से रेडिकलाइजेशन ना हो, इसके लिए समाज में प्रयास करता रहूँ।
वापस 2001 में चलते हैं, आईआईटी कानपुर बीटेक कर रहे हैं आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से और इलेक्शन लड़ा आपने हॉस्टल का।
इनफैक्ट 1999 की बात है, उस समय हॉल प्रेसिडेंट बना था मैं। मेरे मन में हमेशा से ये रहा है ना कि जो आसपास जो चीज़ें होती हैं तो किसी न किसी को सामने आना चाहिए। तो IIT हॉस्टल भी देखता तो मुझे लगता था कि भाई क्यों ना प्रयास करूँ, मैं एक भूमिका निभा सकता हूँ। तो मैंने चुनाव लड़ा था, उस समय जीता भी था, काफ़ी बड़ी मार्जिन से मैं जीता था, जो सालों से ऐसी मार्जिन नहीं रही। क्योंकि बड़ा शुद्ध हृदय का व्यक्ति रहा हूँ तो ऐसे लोग जुड़ते भी हैं। और IIT में जब मैंने प्रयास किया तो एक लर्निंग एक्सपीरियंस मेरे लिए तब था कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स, उसमें उसे अच्छा करने का प्रयास किए। लेकिन तब मैंने ये भी देखा कि मन तो मेरा बड़ा शुद्ध है, करता हूँ, लेकिन बैलेंस होना चाहिए कि भाई आप जो पढ़ाई कर रहे हो साथ साथ ये भी कर रहे हो। क्योंकि बड़ा एक एक्सपीरियंस ये हुआ था कि इतनी निष्ठा के साथ मैं अपने काम में लग गया कि पढ़ाई से ध्यान छूट गई और दो सब्जेक्ट्स में उस समय फेल भी हुआ था सेकेंड ईयर में।
बैक अच्छा।
और तब चिंता हुई कि भाई अब तो IIT में चार साल डिग्री भी लेनी है, तो बड़ा परिश्रम करना पड़ गया। और उसके बाद मैंने देखा अनेक मित्र मेरे थे जिन्होंने मुझे जिताया, और जब जिताया तो देखा ये व्यक्ति उनके स्वार्थ के हिसाब से काम नहीं कर रहा है, ये तो आदर्शों पर चल रहा है, तो उन्होंने मुझ पर बड़ा प्रेशर बनाया। और तब मैंने देखा कि भाई यदि आप आदर्शों के साथ चलना चाहते हो तो अपने समर्थकों को कैसे आपको हैंडल करना है, इसकी भी कला होनी चाहिए। आपको बताना चाहिए कि वो आपको अच्छे से समझें। कई बार क्या होता है लोग चुनाव जिताते हैं और आपको देखते हैं कि भाई आप उनके जो डिमांड्स हैं उसको आप पूरा करो, आप नहीं करते तो लोग आपके विरोध हो जा, खड़े हो जाते हैं। इसको मैंने देखा कि यदि आप सत्य के साथ चल रहे हो तो पहले से आपको बताना होगा कि भाई मैं इन आदर्शों को लेकर चल रहा हूँ, ऐसे लोगों के साथ ही आगे बढ़ना होगा। यदि आप लोग क्षणिक जो मन में किसी के लोभ लालच हो उनके साथ आप बढ़ते हो तो एक समय के बाद आपको भी निराशा होगी, क्योंकि आप देखेंगे लोग चले गए। तो इसीलिए आज जो भी प्रयास मैं कर रहा हूँ केवल राजनीतिक प्रयास नहीं कर रहा हूँ, एक सामाजिक प्रयास कर, समाज बदले, समाज की दृष्टि बदले। तो लोगों की दृष्टि नहीं बदलेगी, आप अच्छे हो, आप चले जाओगे तो बाद में लोग आपको नहीं समझेंगे। समाज यदि बदलती है तो चीज़ें अपने आप बदलती है।
वो वो क्या चीज़ें थी, कहाँ इतना आप व्यस्त हो गए थे कि वो दो विषयों में जो आप फेल हो गए थे?
नहीं, जैसे मैं बताता हूँ, जैसे क्या था, हॉस्टल्स में क्या होता है, रूम अलॉट होते हैं, है ना, तो लोग चाहते हैं भाई हमें ये रूम मिले, दूसरा चाहता है हमें ये रूम मिले, तो जो आदमी आपसे अधिक जुड़ा होगा वो चाहेगा कि भाई हमको ये वाला रूम मिलना चाहिए। लेकिन मान लीजिए कोई नियम बने हुए हैं, उसमें वो उनको नहीं मिल सकता, तो लोग दबाव बनाते हैं। लेकिन यदि आप मान गए तो ठीक है, समर्थक खुश हो जाएंगे, लेकिन नहीं मानते तो लोग विरोध करेंगे। उस समय मैंने यही किया कि जो सही था वही किया। उसमें अनेक लोग विरोध भी किए, बाद में ऐसा हुआ। और ये सब उधेड़ मुझे इतना समय तो वही सीमित था, पढ़ाई भी करनी थी, ये सब क्यों चल रहा था, तो दो सब्जेक्ट्स अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पाई। उन सब्जेक्ट्स को हालांकि बाद में मैंने फिर ओवरलोड लिया, समर कोर्स किए, चीज़ें चार साल में हुई। लेकिन मेरे लिए लर्निंग पॉइंट यही था कि जीवन में जब भी कुछ करते हैं बड़ी प्लानिंग के साथ करना होगा, और जो आपके उसूल हैं, जो आदर्श हैं, ये सबके सामने स्पष्ट होने चाहिए कि भाई मैं ये कर सकता हूँ, ये नहीं कर सकता हूँ। और सर्विस में भी इसलिए आगे जब भी रहा तो बड़ी स्पष्टता के साथ, बड़ी ईमानदारी के साथ करता रहा। तो जीवन में सीखता रहा हूँ, बढ़ता रहा हूँ। बड़े संघर्ष में जब आए हैं उस समय ने मुझे बहुत बताया है कि कभी झुकना नहीं है, जो सही है उसके लिए चलना है, लेकिन साथ साथ तैयारी भी करनी है कि आप जिस संकल्प के साथ बढ़ रहे हो उसमें कैसे आप उसको और सुदृढ़ करके चल सको।
2003 बैच के IPS Vikas Vaibhav जी, आपसे एक सीधा सवाल, क्या Vikas Vaibhav जी को हम एक्टिव पॉलिटिक्स में देखेंगे और कब देखेंगे?
देखिए, अभी तो मैंने इस बारे में कुछ सोचा है नहीं, मैं तो एक बड़े संकल्प को लेकर चल रहा हूँ, बिहार कैसे बदले। बिहार इसलिए बदले क्योंकि भारत को यदि हम विकसित राष्ट्र बनाना चाहते हैं तो बिहार की भूमिका होनी चाहिए। तो मैं तो हमेशा यही कहता हूँ, तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। बिहार को जब देखता हूँ तो मैं देखता हूँ पॉलिटिक्स में अच्छे लोग आने चाहिए, निश्चित आने चाहिए और प्रयास भी करना चाहिए, लेकिन केवल इतना काफ़ी नहीं है जब तक समाज नहीं बदलता। तो पॉलिटिक्स में क्या होगा, भविष्य क्या होगा, आज न तो मैं कोई नेता हूँ, ना अभिनेता हूँ, ना भविष्यवक्ता हूँ जो मैं कह सकूँ, लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ यदि जो प्रयास मैं कर रहा हूँ इसमें यदि मैं सफल रहा, लोगों की दृष्टि बदलती है, अपने पूर्वजों की दृष्टि को हम धारण करके चलते हैं, निश्चित बिहार बदलेगा।
बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स को हमने देखा है ब्यूरोक्रेसी छोड़कर और वो एक्टिव पॉलिटिक्स में आए। और आसान कर देते हैं सवाल को, 2024 का लोकसभा चुनाव अगर आपको आ, कोई भी पार्टी टिकट देती है भाजपा या कांग्रेस में से, तो क्या आप चुनाव लड़ना पसंद करेंगे?
देखिए, मैंने अभी कहा ना, उस प्रकार की बात मैंने सोची ही नहीं है। मैं तो एक अलग अपनी स्पीड में चल रहा हूँ। एक हज़ार कार्यक्रम हुए हैं, उसके बाद अब उन्होंने बृहद श्रृंखला प्रारंभ की है बेगूसराय से। अगला कार्यक्रम आरा में है। अभी दिल्ली में आपके साथ बैठा हूँ, तेईस को दिल्ली में भी कार्यक्रम है जिसमें बिहार विजन ट्वेंटी फोर्टी सेवन। तो एक अलग उद्देश्य को लेकर चल रहा हूँ और चुनाव की बात मैंने नहीं सोची है, उसी उद्देश्य के साथ मैं चलता जा रहा हूँ।
अच्छा, उस पे बात कर ही रहे थे बिहार की आइडेंटिटी पर। एक बिहारी शब्द जब जिक्र होता है ख़ासतौर पर पंजाब में, महाराष्ट्र में या दिल्ली में भी, बिहारी शब्द को एक गाली की तरह लिया जाता है।
बिल्कुल यही भावना इसी ने मुझे व्यथित किया था जब मैंने बताया नाइन्थ में भोपाल में बच्चों ने चिढ़ाया था। उसके बाद दिल्ली भी पोस्टिंग हुई, दिल्ली में उस समय रेड लाइन बसेस चलती थी, उसमें भी जिस तरह से बातें बिहारियों को लेकर की जाती थी तो मन बड़ा द्रवित होता, तो कहीं ना कहीं एक अंदर संकल्प भी सुदृढ़ होता हो जा होता जा रहा था कि अपने जीवन काल में निश्चित मैं प्रयास करूंगा कि बिहारी शब्द पुनः सम्मान का प्रतीक हो जाए। इसके लिए यदि सर्वस्व निछावर करना पड़े उसके लिए मैं तत्पर रहूंगा। इस प्रयास में तब से लगा हूँ, आज भी। इसलिए सेवा में जहां भी रहा अपने कर्तव्यों को करने के साथ साथ विद्यालय से, महाविद्यालय से, पंचायतों से जुड़ा रहा हूँ और जुड़कर मैंने हर युवा मन को प्रभावित करने का प्रयास किया, यह बताने का प्रयास किया कि बिहार तब यदि अग्रणी था तो कारण क्या थे और आज यदि उसकी दुर्दशा ऐसी हुई है उसके कारण क्या है। यदि कारण को हम समझ गए तो निश्चित है कि अवरोध मिटेंगे और बिहार एक सोया हुआ सिंह है जो कभी सम्राट अशोक की स्तंभ पर आप विद्यमान देखते हैं, उसमें शक्ति असीम है। जाग गया तो पुनः विश्व को आलोकित करेगा, भारत को विश्व गुरु बनाने से कोई रोक नहीं सकता।
पिछले दिनों कास्ट सेंसस के डेटा आए हैं, उस पर क्या आपकी राय है?
देखिए, हर व्यक्ति को प्रयास करना चाहिए, सरकार को प्रयास करना चाहिए कि एक समावेशी विकास हो, समतामूलक समाज का निर्माण हो। उसी दिशा में सरकार के द्वारा ये कदम उठाया गया है। इसमें कहीं कोई ऐसी विवाद वाली बात है ही नहीं। तो इसमें जो प्रयास है कि हर समाज में लोग आगे बढ़ें, लेकिन बिहार की जो स्थिति है केवल उसमें सरकार की भूमिका नहीं है, समाज की बड़ी भूमिका है। इस बात को लेकर सामाजिक प्रयास मैं ये कर रहा हूँ कि सरकारी नौकरी कितनी होगी। नौ करोड़ तो हमारे युवाओं की संख्या है जिनकी उम्र तीस वर्ष से कम है। यदि कोई सरकार बहुत प्रयास कर ले तो भी शायद एक प्रतिशत या कुछ अधिक लोगों को नौकरी हम दे सकते हैं। लेकिन यदि हम चाहते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस तक बिहार विकसित हो तो इसका तात्पर्य तो यही है कि हर व्यक्ति को बिहार में ही नौकरी हम दे सकें। ये तभी संभव है जब उद्यमिता की क्रांति होगी और रेवोल्यूशन ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। और ये तब संभव है जब समाज के हर वर्ग को हम जोड़ते हैं, हर जाति, हर संप्रदाय हर व्यक्ति को जोड़कर प्रयास करते हैं कैसे हम स्टार्टअप्स के कल्चर को प्रारंभ करें, कैसे कॉमर्स के कल्चर को प्रारंभ करें। और ये आज बिहार में मिसिंग है हमारे यूथ की सोच में, जो बहुत सीमित संकुचित सोचने लगे हैं, तो उनको हम प्रेरित कर रहे हैं। और जैसे मैंने वही कहा, स्टार्टअप्स पाँच बनेंगे तो पचास को प्रेरित करेंगे, पाँच सौ को प्रेरित करेंगे, लेकिन प्रारंभ कहीं ना कहीं होना है। उसी प्रयास में हम लोग लगे हैं कि एक बड़ी सोच एंटरप्रेन्योरशिप की आए और जो प्राचीन काल में थी उसको हम पुनर्स्थापित करें।
बगहा में आपके नाम से विकास वैभव मार्ग और चौराहा बना हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
मैं तो हमेशा नमस्कार करता हूँ बघावासियों का ये स्नेह है और मैंने न,
और जो सर्विस में है ऐसे आईपीएस के नाम पे पहली बार मैं भी सुन रहा हूँ।
ये तो स्नेह है और मैं भी अचंभित हुआ जब मैंने पहली बार सुना था कि ऐसा लोग कर रहे हैं और मैंने निवेदन भी कि इस प्रकार से मत कीजिए, बट फिर उसमें कौन सुनता है। तो सबने कहा कि हमारा स्नेह श्रद्धा हम कर रहे हैं। तो फिर इसमें कहना यही चाहता हूँ कि एक मेरे सीनियर थे जिन्होंने कहा था कि पुलिस पदाधिकारी यदि ईमानदार हो, कर्तव्यनिष्ठ हो और उसमें अहंकार नहीं हो तो वो लोकप्रिय हो जाता है। तो मैंने देखा कि शायद वही पैमाना है कि यदि ईमानदार रहा हूँ, कर्तव्यनिष्ठ रहा हूँ और अहंकार नहीं, लोगों से जुड़ा रहा हूँ, तो लोगों ने उसी प्रकार से भावना को ग्रहण किया और आज उसका नतीजा ये है। जाति के बंधन भी टूटे। जहाँ आप देखेंगे तो उसमें अगर आप बिहार को जाति के चश्मे से देखेंगे, उस मेरी जाति का तो वहाँ कोई दूर दूर तक नहीं है, लेकिन यदि उस प्रकार की लोकप्रियता बनी तो केवल एक कारण था कर्तव्य निष्ठा, एक कारण था ईमानदारी। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि जो ऐसे पुलिस पदाधिकारी हैं, जो, जो भी सरकारी अधिकारी हैं, जो विचलित होते हैं कि पब्लिक रिकॉग्नाइज करती है या नहीं करती है, तो ये तो जीता जाता उदाहरण है जहाँ पर जाति संप्रदाय के बंधनों से मुक्त होकर लोग रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। और यहीं से कहीं ना कहीं एक भाव जगता है कि बिहार में ये बाधाएं भी मिटेंगी, क्योंकि एजेंडा बिहार का विकास जब होगा सब बाधाएं मिटेंगी। हर व्यक्ति चाहता है बिहार विकसित हो, हर व्यक्ति चाहता है कि बिहार से किसी को बाहर नहीं जाना पड़े शिक्षा के लिए या रोजगार के लिए, और इसी प्रयास में मैं लगा हूँ।
एक तरफ फोर्ट पे तिरंगा फहराते हैं आप, आपके नाम पर चौराहा है, आपके नाम पर मार्ग बना है, वहीं दूसरी तरफ आपकी पोस्टिंग ऐसे विभाग में कर दी जाती है जिसे कहा जाता है कि लूप लाइन पोस्टिंग कर दी है। कुछ वक्त ऐसा भी था कि आपको बिना वेतन के आपको वेटिंग में रखा गया था। तो क्या लगता है किस तरह की नाराजगी है सरकार की आपसे?
मेरी कोई नाराजगी नहीं है, मैं तो देखता हूँ हर पद की अपनी महत्वपूर्ण भूमिका है और जहाँ भी मैं रहा हूँ मैंने प्रयास किया कि अपना सब पूर्ण उसमें दूँ उस कर्तव्य में। और एक उससे बड़ी चीज़ मैं देखता हूँ ईश्वर कहीं ना कहीं आपको एक निमित्त के रूप में आप है, निमित्त मात्र है, आपका प्रयोग इस संसार में होना है और ईश्वर जानता है कि किस समय आपको कहाँ रहना है। जहाँ भी मैं रहा हूँ मैंने देखा उसने मुझे लाभान्वित ही किया। जब बघा जा रहा था उस समय पत्नी बड़ी विचलित थी, लेकिन बघा जाकर एक नए इतिहास की रचना हुई। उसको रोहतास जा रहा था तो बड़े लोग परेशान थे कि ऐसा मत कीजिएगा, पहाड़ मत जाइएगा, लेकिन मैं गया, परिवर्तित हुई चीज़ें। वैसे ही जब यहाँ पर हूँ तो आज मैं Let's Inspire Bihar campaign चला रहा हूँ और जहाँ पर आज हूँ बिहार स्टेट प्लानिंग बोर्ड में हूँ। मैं बिहार के प्लान्स को समझ रहा हूँ, प्लानिंग कैसे होती है उसको देख रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि इन चीज़ों के साथ जब युवाओं के बीच में जाता हूँ तो एक नई दृष्टि के साथ जाता हूँ, एक और गहरी दृष्टि के साथ जाता हूँ और अच्छे से कन्विंस कर पाता हूँ कि कैसे बिहार बदलना चाहिए।
अब बहुत से युवा आपको, आपकी बातें सुन के आपको आदर्श के तौर पे देखते हैं, आपके आदर्श कौन?
मेरे आदर्श तो अनेक हैं। ये सबसे प्राचीन काल में हम जाते हैं तो आदि शंकराचार्य से बड़ा प्रभावित हूँ कि कम उम्र में एक संकल्प के साथ जब चले, केवल बत्तीस वर्ष तक रहे, लेकिन आज भी भारत के हर कोने में लोग उनका स्मरण करते हैं। एक व्यक्ति की क्षमता क्या हो सकती है, इसका स्मरण कराते हैं। मेरे आदर्श चाणक्य हैं, जिसमें एक व्यक्ति की क्षमता पूरे राष्ट्र को एक एक सूत्र में बांध सकती है, इसको मैं देखता हूँ। मेरे आदर्श स्वामी विवेकानंद हैं, जिनको मैं देखता हूँ किस प्रकार एक युवा की भावना कि चीज़ें ऐसी होनी चाहिए, दृष्टि कहीं और से नहीं आती, अपने ही ग्रंथों को पढ़ते हैं और लोगों को प्रेरित करते हैं। तो अनेक आदर्श मुख्य रूप से यदि मैं कहूँ, यही तीन, शंकराचार्य जी, चाणक्य और स्वामी विवेकानंद, इनको आदर्श मानता हूँ, उन्हीं के विचारों का प्रसार भी करता हूँ और करता रहा हूँ।
आईपीएस नहीं होते तो क्या होते सर आप?
आईपीएस नहीं होता तो शायद मैं आर्कियोलॉजिस्ट होता। हिस्ट्री में बड़ी बड़ी गहरी रुचि है, नए तथ्यों को खोजना चाहता हूँ, लेकिन आईपीएस होने के बाद भी जो आर्कियोलॉजी वाला प्रेम था वो लेकर चलता रहा हूँ। दो सौ से अधिक हिस्टोरिकल साइट्स पर घुमा हूँ और इधर में आपने देखा Let's Inspire Bihar में तो तीन साल से एक्टिव हूँ, लेकिन उससे पहले हिस्टोरिकल स्पॉट्स में घूमता रहा हूँ और बहुत अच्छे से मैंने डॉक्यूमेंट करने का प्रयास किया। साइलेंट पेजेस मेरा ब्लॉग है जिसको हिस्टोरियंस, आर्कियोलॉजिस्ट बहुत पढ़ते भी हैं, स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। और ये जो मैंने प्रयास किया इसलिए किया कि इतिहास की दृष्टि को ही बता रहा था, लेकिन मुझे लगा ये तो केवल स्कॉलर्स तक रहेंगे, अगर आम जनमानस तक पहुंचना है तो संवाद स्थापित करना होगा। उसी उद्देश्य के साथ Let's Inspire एक लाइव एग्जाम्पल है कि हिस्ट्री के साथ कैसे हम लोग परिवर्तन वर्तमान में कर सकते हैं।
आपने कहा आप आर्कियोलॉजिस्ट होते अगर आईपीएस नहीं होते, आपने इस बात पर क्यों जोर नहीं देंगे आप एक पॉलिटिशियन होते, क्योंकि जिस तरीके से आप बदलाव चाहते हैं वो राजनीति से आ सकता है।
देखिए, राजनीति से तो हर क्षेत्र से लोग आते हैं। आपने प्रोफेशन की बात की, प्रोफेशन में मुझे लगा कि जो मन की बात होती है ना, इतिहास से बड़ा लगाव है, और इतिहास के लगाव ही है जिसने एक आईआईटीएन को एक पुलिस ऑफिसर के रूप में परिवर्तित कर दिया, और केवल एक ऐसे पुलिस ऑफिसर के रूप में नहीं किया जो केवल पुलिस तक ही सीमित हो, एक ऐसे पुलिस ऑफिसर के रूप में परिवर्तित किया जो समाज में परिवर्तन के लिए हर भूमिका को ग्रहण करने के लिए तत्पर है, तैयार है।
हम्म। अब थोड़ा सा बस आपके आखिरी सवाल है, जब आप IIT में थे, तैयारी कर रहे थे यूपीएससी की, कितने अटेम्प्ट में क्रैक हुआ?
IIT तो पहले अटेम्प्ट में ही ट्वेल्थ के साथ ही हुआ था।
नहीं, यूपीएससी।
यूपीएससी उसके बाद पहला प्रयास मैंने 2001 में जब निकला था तब दिया था, मेन परीक्षा भी दी थी, लेकिन सफल नहीं हुआ था, इंटरव्यू कॉल नहीं आया। बड़ा निराश हुआ था क्योंकि उससे पहले जो भी परीक्षाएं दी थी एक डिटर्मिनेशन यहाँ भी था, मुझे लगा मुझमें क्या कमी रह गई। लेकिन तब राष्ट्रकवि दिनकर की पंक्ति और अधिक ले जांच, देवता इतना क्रूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्या भाई, मंजिल दूर नहीं है। स्मरण कराया कि तुम्हारा लक्ष्य बहुत बड़ा है, बिहार में अपने राष्ट्र में एक बड़ा परिवर्तन का संकल्प लेकर तुम चल रहे हो, और छोटी सी एक निराशा हाथ लगी, क्यों निराश होते हो, एक प्रयास और करो, एक खेप है शेष, किसी विध पार इसे कर जाओ, वह देखो उस पार चमकता है मंदिर प्रियतम का। तो दिनकर जी की पंक्तियों ने सदैव प्रेरित किया है। उस समय विशेष रूप से ऐसा मार्गदर्शन दिया कि संकल्प के साथ बढ़ते रहे, साठवां रैंक आया, आईपीएस मिला, ईश्वर की कृपा बनी, Bihar cadre मिला, जो बचपन से चाहते थे उसको करने का अवसर मिला और करते रहे, बघा बदला रोहतास बदला। आज बिहार के हर युवा मन में प्रभावित करने का प्रयास करो कि अपना बिहार बदले, पुनः स्थापित हो और उस गौरव को स्थापित कर अपने जीवन काल में पुनः गौरवान्वित हो।
बड़ा क्लीशे सा लगेगा सवाल, लेकिन ये युवाओं के बड़ा काम आता है।
जो लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए क्या आपके सुझाव?
देखिए, यूपीएससी की जो तैयारी करते हैं उनके लिए मेरा सुझाव यही है कि अपने लक्ष्य को जो है उसको स्मरण रखिए और आप देखिए जो भी आप करते हैं वो लक्ष्य तक आपको पहुंचाता है या नहीं पहुंचाता है। कई बार क्या होता है, जैसे आप बहुत सारी पुस्तकें रखी हैं तो बहुत कुछ पढ़ने लगते हो, आपको लगता है बहुत पढ़ लेंगे तो हम शायद सफल हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, आप अपनी ऊर्जा व्यर्थ कर देते हो। तो मेरा कहना होगा पहले आप क्वेश्चन पेपर्स को पढ़ लीजिए, पिछले दस साल के पढ़ लीजिए, समझिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, और तब देखिए कि जो आप पढ़ते हैं क्या उस प्रकार से आप पढ़ाई कर रहे हैं, क्या उसकी उपयोगिता परीक्षा में होगी। यदि आप केंद्रित होकर पढ़ेंगे, सोच समझ कर पढ़ेंगे हम क्या पढ़ते हैं और पैटर्न को समझ कर पढ़ेंगे तो आपकी ऊर्जा व्यर्थ नहीं जाएगी। तो इस प्रकार से प्लान्ड तरीके से हम करते हैं तो हमको सफलता मिलने के चांसेस पूरे हैं। और जो भी करते हो अपनी पूरी ऊर्जा झोंक दो, सोचो मत, जितना ऊर्जा लगाना हो लगाओ, लेकिन दिशा सही होनी चाहिए। तो जितना आप करेंगे निश्चित सफलता मिलेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो हमारे साथ थे Vikas Vaibhav जी, 2003 बैच के आईपीएस और Let's Inspire Bihar जो है कैंपेन वो चला रहे हैं। आपके इस interview पर जो भी राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।